हेल्व स्टूडिंट्स आज हम आप लोगों को एक्सक्रीचन इन हूं성 बिइंग बताते हैं हिल्व वी में एक्सक्रीचन के लिए ओर्गन सिस्टम पाया जाता है और उसस्टम को हम लोग इसक्रीटरी शिस्टम कहते हैं यह पूरा नाम होता है excretory system of human being. Excretory system of human being. यानि excretory system of human being. आज हम बहुत ज़्यादा लिखेंगे नहीं समझाएंगे. Excretory system of human being. यह एक argon system है. और यह किसका किसका बना होता है. यह देखिए इसमें कौन-कौन से argon होते हैं. इस क्रिटी system के argon. argon अगर देखेंगे. तो यह argon में number 1 होता है. वन पेयर. इसमें एक पेयर तो पाय जाता है. kidney. kidneys होता है. और number 2. वन पेयर यूरेटर. वन पेयर यूरेटर होता है. और एक यूरेटर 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 यूरेट तेखें और एक यूरेथ्रा होगा, one यूरेथ्रा, यह इस क्रिटी सिस्टम आफ हुमन बींग के आर्गन्स है, ठेखें, one pair kidneys, one pair ureters, one pair urinary bladder, one urinary bladder, और one urethra, ठेखें, अब इसमें main excretory organ, main excretory organ यही होता है, kidneys, main excretory organ कहा जाता है, organ होता है, और यह human being में, abdominal cavity में, backbone के पास पाय जाता है, either side of book में देखेंगे तो लिखा गया होगा, either side of backbone, backbone में कमर के पास, ठीक है, यह है, backbone के दोनों side में, जैसे यहाँ backbone ऐसे होगी, ऐसे backbone होगी, तो backbone में, इधर kidney होगी, लगी हुई, और इधर kidney लगी हुई हुई, backbone, तीक है, यह होता है, kidney जो होती है, उसका काम होता है, blood को filter करना, blood का filtration kidney में होता है, याद रखना, kidney का main function, क्या है, filtration of blood, blood का जब filtration होता है, तो उसमें से, जो material निकलते हैं, उनको collectively urine कहते हैं, blood के filtration से, जो liquid, जो solution मिलता है, उसको हम लोग urine के नाम से जानते हैं, इसका मतलब kidney के अंदर ही urine का formation होता है, ठीक है, kidney के अंदर क्या होता है, urine formation, अब जो kidney, अब पूरा इसका system फीगर आप लोग देखेंगे, तब आप लोगों को, इस क्रिटी system in human being आपको समझ में आ जाएगा, being saved आपको kidney दिखाई देगी, ऐसे kidney होती है, इगर आपको बुक से देख करके बनाना रहेगा, one pair of kidney, इस kidney में blood ले जाने वाली एक branch होगी, जो यहाँ blood ले करके जाएगी, दोनों kidney में, जो artery kidney को blood ले जाती है, उसको renal artery कहते हैं, renal artery, और एक होती है, जो blood को वापस ले जाएगी, जो blood को वापस ले जाती है, kidney से, उसको renal vein कहते हैं, इनको हम लोग नाम देते हैं, renal vein, renal artery, dirty blood को ले करके वापस आती है, और यह blood जब kidney के अंदर आएगा, तो kidney में filter हो जाएगा, यही साफ हो जाएगा, ठीक है, और blood जब pure हो जाता है, तो वो pure blood इसे, renal vein के द्वारा main vein में, main vein से फिर heart में जाती है, heart से फिर पूरे body में जाती है, ठीक है, अब यहाँ से, यहनी kidney के अंदर जो urine बनेगा, blood के filtration से, वो एक tube में जाती है, kidney से वो कहाँ जाएगी, tube में, हर kidney से एक-एक tube निकलती है, और इसी tube को हम लोग नाम देते हैं, urator, इसको नाम देते हैं, urator, ठीक है, और left और right urator पाय जाएगी, urator यह जा करके, यह urator एक pouch like organ में खुलता है, और उस pouch like organ को आप नाम देते हैं, urinary bladder, यह इसे urinary bladder, ठीक है, और urinary bladder का काम होता है, जो urine यहाँ, यहाँ urine बनेगे, urine को पास करना, urator का काम होता है, urator यहाँ पर, urine को भेजेगा, यह urinary bladder में urine का storage होता है, temporary storage होता है, और यहाँ पर होती sphincter, इनका main काम होता है, यह urine को collective, यह बाहर जाने से रोकना, ठीक है, यह क्या है, यह urator है, urator, ठीक है, urator है, और यह है urinary bladder, urinary bladder, जिनका काम है, urine को store करना, और यहाँ से एक tube like structure होती, जो body से बाहर open होती, इसी को नाम देते हैं, urator, यह नाम होता है, ठीक है, जब इसमें sufficient amount में urine fill हो जाता है, तो time to time यहाँ का sphincter muscle open होती है, यह रिलेक्स हो जाती है, और urine यहाँ से बाहर निकल जाता है, ठीक है, kidney का main काम क्या है, हमेशा याद रखना, kidney का main काम है, blood को filter करके urine का formation करना, और urator का काम होता है, kidney से urine को urinary bladder तक पहुचाना, और urinary bladder का main काम होता है, टम्परोरली urine को collect करना, और urator का काम होता है, urine को blood के body के बाहर निकालना, यह है, तो आपके यहाँ excretive system in human being है, अब इसमें urine formation कैसे होता है, उसको next session में हम आपको बताएंगे।